इस वीडियो में इन दोनों हैजबेक गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी आपकी जरूरत के हिसाब से होगी बेस्ट जानिए इस वीडियो में आरेस कार जोन को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं जब भी कोई हैजबेक गाड़ी को खरीडने का मन बनाता है तो सबसे पहले मारूती सुदूकी और हुंड़े की गाड़ियों पर विचार किया जाता है दोनों ही कमपनिया लंबे अर्शे से ग्राकों की सबसे पहले पसंद रही है हाला कि अब लोग नई कमपनियों पर भी भरोस्व कर रहे हैं अगर आप भी इन दोनों कमपनियों की गाड़ी को खरीडने में विश्वास सकते हैं और एक हैजबेक की तलाश में है महज 6 लाग की कीमत में इन दोनों गाड़ी की पूरी डिटेल जिसे आप अपनी पसंद की कार असानी से चुन सकते हैं सबसे पहले इन दोनों गाड़ी के इंजन, पावर और माइलेश की बात कर लेते हैं इस समय मारूती सुदू की स्रिफ्ट में केवल एक पेट्रोल इंजन मिलता है जो 1.2 लीटर VVT 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन है ये इंजन 82 BHP की पावर जिनरेट करता है और 113 एनम का टोर्क ये कार मैनूल और और ओर्टोमेटिक दोनों टांस्पिशन के साथ मिल जाती है वही माइलेश की बात करें तो ये कार 21.27 किलोमेटर पर लीटर का माइलेश क्लेम किया जाता है वही हुंड़ाई I10 Neos में 3 इंजन मिल जाते हैं एक डीजल इंजन दो पेट्रोल इंजन इसमें 1.2 लीटर का डीजल इंजन मिल जाता है एक 1 लीटर का पेट्रोल इंजन मिल जाता है और दूसरा 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिल जाता है 1.2 लिटर पेट्रोल इंजिन के साथ C&G का उप्शन भी मिल जाता है हाला कि इस कार के पेट्रोल वर्जन से सिर्फ पेट्रोल की तूल न करे तो इसकी पावर और टोर्ग में कोई खास अंतर देखने को नहीं मिलता है दौनों ही गाड़ः सेम इंजिन सेम पावर सेम टोर के सात्थ मिल जाती है हुंडाइ कंपनीने क्लीम किया है लिविधेियर में 20.7 ग्लम्यों तक का मालिग क्लीम किया है और डीजल में 25.1 क्लम्यों तक का मालिग क्लीम क्लीम की जाता है ये कार मैनुल और अटोमेटिक ट्रांसमेशन दोनों में मिल जाती है इंटीरियर की बात करें तो मारुति सुजु की स्विफ्ट में बलैक कलर की थीम मिल जाती है जो की स्पोर्टी लुक देती है इसके साथ ही कार में स्टेरिंग मांटिन कर्ट्रोल वाला फ्लैट बोटन स्टेरिंग वील मिल जाता है इसके इलावा टर्स्क्रीन एंफोटेर्मेंट सिस्टम जैसे फीचर्स मिल जाते हैं मारुति सुजु की स्विफ्ट में वहीं आइटनियोस में Android Auto Apple CarPlay के साथ आठ इंच की टर्सक्रीन एंफोटेर्मेंट सिस्टम मिल जाती है साथ ही रेर एसी वेंट ऑटो एसी भी मिल जाता है सेफ्टी में दोनों गाड़ियों में कीरेस एंट्री जेयर पार्किंग सैंसर्स ड्यूल फ्रंट एयर बैग एबियस एबिडी जैसे सेफ्टी फीचर्स मिल जाती है प्राइस की बात करें तो मार्ति सिफ्ट का प्राइस 5.19 लैक रूपे से शुरू होता है वहीं इसका टोफ वेरियंट का प्राइस 8.02 लैक तक मिल जाता है यह कार मार्किट में 7 वेरियंट और 1 इंजन के साथ मिल जाती है वहीं हुंडे आईटे नियोस का प्राइस 5.06 लैक से शुरू होकर 8.29 लैक तक मिल जाता है यह कार मार्किट में 15 वेरियंट और 3 इंजन के साथ मिल जाता है कुल मिलाकर दोनों गार्डियों की बेस वेरियंट में महज 13,000 रुपे का अंतर है अब बात आती है इन दोनों गार्डियों में से कौन सी गार्डी को लें कुल मिलाकर देखा जाए तो मार्टी सिफ्ट और हुंडे आइटे नियोस दोनों ही गार्डियों में अपनी अपनी खोबी है अगर आप डिजाइन चाहते हैं तो आपके लिए हुंडे की आइटे नियोस बैस्ट आप्शन है क्योंकि कम्पनी ने पिछले साल इस कार को न्यूड डिजाइन के साथ लौंच किया था वहीं अगर दिश्वास की बात करें तो लंबे समय से मार्किट में मुझूद होने के चलते मार्टी सिफ्ट ग्रागों की पहली पसंद रही है इस वीडियो में इतना ही I hope आपका confusion दूर हो गया होगा आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं इन दोनों कर में से आपको कौन सी कार अच्छी लगती है और कौन सी कार आप लेना चाते हैं ठैंक्यू